Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग एक बहुत ही फेमस मूवमेंट को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है the theatre of the absurd. 1940 और 1960 के दरमियान कुछ ऐसे प्लेस लिखे गए और परफॉर्म किए गए जिनको देखकर ऑडियंस बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार हो गई, बहुत ज़्यादा शॉक में चली गई और उन्होंने इन प्लेस को एंटी प्लेस का लेबल देना शुरू कर दिया, क्योंकि ये प्लेस पहले लिखे जाने वाले प्लेस से टोटली डिफरेंट थे। इनके अंदर थीम्स, इनकी Characteristics टोटली डिफरेंट थी, जिसकी वजह से ऑडियंस बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार हो गई, बहुत ज़्यादा शॉक में चली गई। इसलिए उन्होंने इन प्लेस को एंटी प्लेस का लेबल देना शुरू कर दिया। अब इन प्लेस के इस लेबल को ख़त्म करने के लिए और इन प्लेस की एक मुकम्मल क्लैरिफिकेशन और मुकम्मल डेफिनेशन के लिए Martin Esslin, जो कि एक ब्रिटिश प्ले राइट थे, उन्होंने 1960 में एक बुक लिखी जिसका नाम था the theatre of the absurd. उन्होंने इस बुक के अंदर इस टर्म को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया, the theatre of the absurd. इस टर्म को इंट्रोड्यूस करवाने का मकसद था इन प्लेस को एक लेबल देना, इन प्लेस को एक डेफिनेशन देना, एक क्लैरिफिकेशन देना। अब हम अब्सर्ड वर्ड का मीनिंग देखें तो इसका मतलब है रिडिक्यूलस, मुज़हिका खेज़, बेतुका। लेकिन एस्लिन ने इसको टोटली डिफरेंट वे में डिफाइन किया और इसको डेफिनेशन क्या दी, something that is out of harmony with reason और प्रोप्राइटी, इलॉजिकल। और ये जो प्लेस थे इनके अंदर भी हम देखते हैं कि इंसान की जो एग्जिस्टेंस है उसको इलॉजिकल, मीनिंगलेस दिखाया जा रहा है। इसलिए एस्लिन ने इन प्लेस को ये लेबल दिया, the theatre of the absurd in 1960। Absurdist playwrights French Algerian philosopher Albert Camus की थ्योरीज को फॉलो करते थे। अल्बर्ट कैमू ने 1942 के अंदर एक एसे लिखा जिसका नाम था the myth of Sisyphus, जिसके अंदर उन्होंने philosophy of the absurd को इंट्रोड्यूस करवाया। अल्बर्ट कैमू ने इस एसे के अंदर बात की कि इंसान की जो जुस्तजू है मीनिंग तलाश करने की, ट्रुथ तलाश करने की, वो एक बेकार कोशिश की तरह है। मतलब इंसान जो मीनिंग तलाश करता है वो एक बेकार कोशिश है, इसके अलावा कुछ नहीं। और उन्होंने इंसान की इस बेकार कोशिश को कंपेयर किया सिसिफस के साथ, जो कि ग्रीक मिथोलॉजी के अंदर एक फेमस फिगर था और उसका काम ये था कि एक भारी चट्टान को घुमाकर पहाड़ के ऊपर लेकर जाना, फिर वहाँ से छोड़ देना, वो ज़मीन पर आ जाती थी, और दोबारा से घुमाकर पहाड़ के ऊपर ले जाना।
ये काम था सिसिफस का। तो अल्बर्ट कैमू के मुताबिक इंसान की जो कोशिश है वो भी इसी तरह से है, जिसके अंदर कोई मीनिंग नहीं है। ये एक बेकार जुस्तजू है जो इंसान करता है। इंसान मीनिंग तलाश करना चाहता है अपनी ज़िंदगी में, सच्चाई की तलाश में लगा रहता है, लेकिन ये एक बेकार कोशिश है सिसिफस की तरह, जो कि पहाड़ के ऊपर चट्टान को ले जाता था और फिर से वो चट्टान ज़मीन पर आ जाती थी और वो घुमा कर दोबारा पहाड़ के ऊपर ले जाता था। क्रिटिक्स का मानना है कि ये movement theatre of the absurd World War Two के बाद आई। वर्ल्ड वॉर टू के बाद इंसान के माइंड्स में डाउट्स पैदा होने लगी, मतलब इंसान के अंदर डाउट्स पैदा होने लगी, उसके अंदर खौफ पैदा होने लगा और इंसान ट्रेडिशनल मॉरल और पॉलिटिकल वैल्यूज़ से दूर जाने लगा। इंसान को लगता था कि जो ट्रेडिशनल मॉरल और पॉलिटिकल वैल्यूज़ हैं ये इंसान को भटकाने के काम आती हैं, इसलिए वो इससे दूर होने लगा और इनसे दूर होने की वजह से उसकी लाइफ में मीनिंगलेसनेस आ गई, उसकी लाइफ इलॉजिकल हो गई। तो क्रिटिक्स के मुताबिक वर्ल्ड वॉर टू के बाद ये मूवमेंट स्टार्ट हुई और फिर पूरी दुनिया में फैल गई, जैसे कि फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड और बाकी दुनिया में भी। राइटर्स इस पर काम करने लगे और डिफरेंट प्लेस लिखने लगे, जैसे कि Samuel Beckett, उनका फेमस प्ले है Waiting for Godot, जो इसी चीज़ के बारे में है, जो कि मीनिंगलेसनेस को शो करता है। इस मूवमेंट का मेन मकसद था ड्रामेटिक लेंस के थ्रू इंसान की लाइफ की मीनिंगलेसनेस को शो करना, कि ड्रामेटिक लेंस के थ्रू ये दिखाना कि इंसान की लाइफ कितनी इलॉजिकल है, इंसान कितना बेबस है, उसकी अपनी किस्मत भी उसके हाथ में नहीं है, वो एक बेबस चीज़ की तरह ज़िंदगी गुजारता है। ये सब कुछ दिखाना था इस मूवमेंट का मेन मकसद। और थिएटर्स के अंदर जो प्लेस लिखे जाते थे और प्रेजेंट किए जाते थे, परफॉर्म किए जाते थे, उनके अंदर भी ये मीनिंगलेसनेस को शो करता था। ये मूवमेंट एग्जिस्टेंशियल philosophy के बाद आई। एग्जिस्टेंशियल philosophy के अंदर हम देखते हैं कि इंसानों को आइसोलेटेड इंडिविजुअल्स के तौर पर शो किया जाता है कि इंसान इस अजीब दुनिया के अंदर रह रहे हैं एक मीनिंगलेस चीज़ की तरह। तो एग्जिस्टेंशियल philosophy के बाद ये मूवमेंट आई जिसके अंदर हम वही मीनिंगलेसनेस, वही इलॉजिकल लाइफ को देखते हैं। तो एक्चुअल में Theatre of the Absurd या अब्सर्डिज्म का मेन मकसद था इंसान की ज़िंदगी के अंदर ये दिखाना कि उसकी ज़िंदगी में कोई ट्रुथ नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है, उसकी लाइफ एक नथिंगनेस है और इंसान की ज़िंदगी एक बेकार सर्च है, कोशिश है यूनिवर्सल ट्रूथ और पर्पस को ढूंढने की, कि इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर अपना यूनिवर्सल ट्रूथ को, अपने मकसद को ढूंढने में लगा रहता है और ये एक बेकार कोशिश है। तो Theatre of the Absurd इस मूवमेंट का मेन मकसद ये दिखाना है कि इंसान की जो मीनिंगलेस लाइफ है वो किस तरह से उसके पीछे लगा रहता है, वो किस तरह से अपनी लाइफ में मीनिंग ढूंढने की कोशिश करता है और वो कोशिश एक बेकार कोशिश है। ये है the theatre of the absurd, जो कि इंसान और उसकी ज़िंदगी के दरमियान वो जो डाइवोर्स है उसको दिखाता है। इस मूवमेंट की डिफरेंट Characteristics भी हैं, जिसमें नंबर वन पर है अ वर्ल्ड विदाउट मीनिंग। माना यह जाता है कि इंसान की ज़िंदगी में रिलीजियस फेथ के डिक्लाइन के बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर जो रिलीजियस फेथ का डिक्लाइन हुआ वो मेनली रिस्पॉन्सिबल है इस मीनिंगलेसनेस का, इस पर्पसलेसनेस का कि इंसान की ज़िंदगी में ये जो मकसद ख़त्म हुआ है इसके पीछे मेन मकसद है डिक्लाइन ऑफ रिलीजियस फेथ। और ये डिक्लाइन आया कब? ये डिक्लाइन आया वर्ल्ड वॉर टू के एंड के बाद कि लोग जो है वो क्वेश्चंस रेज करने लगे रिलीजन रिलीजन्स के ऊपर। तो रिलीजन्स के ऊपर क्वेश्चन रेज होने लगे और इंसान को लगने लगा कि रिलीजन जो है वो इंसान को भटकाने के काम आता है, वो इससे दूर होने लगे। और जैसे ही वो इससे दूर होने लगे उनकी ज़िंदगी का मकसद भी ख़त्म होने लगा और उनकी लाइफ में मीनिंगलेसनेस आ गई। तो एस्लिन के मुताबिक भी मीनिंगलेसनेस तभी आई जब रिलीजियस फेथ का डिक्लाइन हुआ वर्ल्ड वॉर टू के बाद। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है the isolation of the individual. जो भी प्ले राइट्स या जो भी राइटर्स इस मूवमेंट के साथ कनेक्टेड थे कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली, वो अपने आप को सोसाइटी से अलग समझते थे। उनकी अपनी एक प्राइवेट वर्ल्ड होती थी जिसके अंदर रहकर वो प्लेस को लिखते थे। इसलिए उनके प्लेस के अंदर हम ये थीम, ये Characteristics मेनली देखते थे, loneliness, isolation of the individual, कि कैसे एक इंसान सोसाइटी से अलग रहता है और कितना मुश्किल होता है उसके लिए दूसरे लोगों के साथ कनेक्ट करना। तो ये सेकंड मेन थीम है the isolation of the individual. Third characteristic है फॉर्म। इस मूवमेंट से पहले या ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले जो प्लेस लिखे जाते थे उनके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती थी सब्जेक्ट मैटर। मतलब ये कि प्ले के अंदर जो बात की जा रही है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती थी, सब्जेक्ट मैटर ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता था। लेकिन the theatre of the absurd के अंदर जो प्लेस आते थे उनके अंदर फॉर्म ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती थी कि जो बात कही जा रही है वो कैसे कही जा रही है, उसकी जो फॉर्म है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती थी। और इसके लिए जो कैरेक्टर होता है प्ले के अंदर उसकी पर्सनल इंट्यूशन को दिखाया जाता है, उसकी जो विजन है उससे दुनिया को दिखाया जाता है, ताकि जो फॉर्म है वो दिखाई जा सके, ये बताया जा सके वो बात कैसे कही जा रही है। तो ये थर्ड मेन कैरेक्टरिस्टिक है इस मूवमेंट की। फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक है devaluation of language. Mostly plays के अंदर हम देखते हैं कि कैरेक्टर्स जो हैं वो लैंग्वेज को यूज़ करते हैं अपने एक्शंस को दिखाने के लिए। जो भी वो एक्ट करते हैं उसमें लैंग्वेज का सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है। लेकिन theatre of the absurd के अंदर जो प्लेज आते हैं उसमें हम देखते हैं कि लैंग्वेज को इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती और राइटर्स का ये मानना है कि लैंग्वेज जो है वो इनएडिकेट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है।
कि कैरेक्टर्स जो कह रहे हैं, जो वर्ड्स हैं वो पूरी तरह से उनके जो माइंड में है उसको नहीं बता सकते, कि हम अपने वर्ड्स के ज़रिए नहीं बता सकते कि हम क्या करना चाह रहे हैं। इसलिए हम देखते हैं कि प्लेस के अंदर जो कैरेक्टर्स हैं वो जो बोल रहे होते हैं और जो कर रहे होते हैं वो एक दूसरे से टोटली ऑपोजिट होता है। उनके वर्ड्स और उनके एक्शंस आपस में मैच नहीं कर रहे होते। तो ये हम देखते हैं इन प्लेस के अंदर devaluation of language. Fifth characteristic है लैक ऑफ प्लॉट। इस तरह के प्लेस के अंदर हम देखते हैं कि कोई प्रॉपर बिगनिंग या एंडिंग नहीं होती, कोई पर्पसफुल डेवलपमेंट नहीं देखते हम अब्सर्डिस्ट प्लेस के अंदर। हम देखते हैं कि कैरेक्टर्स या तो एक ही जगह पर खड़े हैं और अगर मूव भी कर रहे हैं तो एक ही जगह पर मूवमेंट कर रहे हैं। ऑडियंस को ये लगता है कि वो एक ही सीन को बार बार देख रहे हैं। तो ये कैरेक्टरिस्टिक है इस तरह के प्लेस की कि इसमें हम प्लॉट नहीं देखते, एक प्रॉपरली डेवलप्ड प्लॉट नहीं देखते। एक ही जगह पर कैरेक्टर्स मूव कर रहे होते हैं या एक ही जगह पर खड़े रहते हैं और वहाँ पर वो एक्शंस को परफॉर्म करते हैं। तो ये पांच कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इस मूवमेंट की। इस मूवमेंट को हम कंक्लूड करते हैं Martin Esslin के वर्ड्स के साथ। उनका कहना है, the dignity of man lies in his ability to face reality in all its senselessness, to accept it freely without fear, without illusions and to laugh at it. कि ज़िंदगी जो है इसको एक्सेप्ट करना, इसको एक्सेप्ट करना इसकी अब्सर्डिटी के साथ, इसके ऊपर हंसना, ना कि इसके अंदर मीनिंग तलाश करने में लगे रहना। तो ये है ये movement, the theatre of the absurd. तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।